नमस्ते, वंदे मातरम, जय हिंद। आप सभी का इस चैनल पर स्वागत, वंदन, अभिनंदन और साथ ही साथ अभिनंदन भारत सरकार में माननीय मोदी जी का भी और योगी जी का भी। क्यों? इसलिए कि जो कोई कर नहीं सकता था वो करके दिखा दिया। यानी हमारे समाज में उस तबके को जिसको आप Hijda कहते हैं, जिसको आप नपुंसक कहते हैं, जिसको आप थर्ड जेंडर कहते हैं, और जन्म से ही जिसको आप घर से बाहर निकालने की बात करते हैं और अपने मांगलिक कार्यों में जब वो पहुंचते हैं तो अपनी बधाइयां बजाते हैं, सब कुछ करते हैं, उनको भी उनके मानवाधिकारों के साथ साथ भौमिक अधिकारों से भी अभिसिंचित कर दिया। यानी भारत सरकार ने, आपको याद होगा, वो कानून बनाया था जो थर्ड जेंडर अपने समाज के हैं उनके अधिकारों की सुरक्षा और संरक्षा के लिए। उसी के क्रम में उत्तर प्रदेश की योगी जी की सरकार ने उन थर्ड जेंडर के लोगों को भी उनके अधिकारों से आच्छादित कर दिया। अगर हम उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 की बात करें तो उसकी धारा 4 को भी हम देखें, धारा 107 को, 108 को, 109 को देखें और पूरे अधिनियम को देखें तो अब उसमें थर्ड जेंडर को भी उसके भौमिक अधिकारों में शामिल कर लिया गया है। यानी जैसे हम आप, यानी सामान्य रूप से स्त्री पुरुष अपने पैतृक संपत्तियों में हिस्सा पाते हैं, अपने पिता के संपत्ति में हिस्सा पाते हैं, अपने माँ बाप के संपत्ति में हिस्सा पाते हैं, एंसेस्टर प्रॉपर्टी में हिस्सा के लिए क्लेम करते हैं, उसी तरह अपने थर्ड जेंडर के बंधु भी जब पिता या जो अपने पैतृक लोग हैं, जब उनका स्वर्गवास हो जाता है, उनके मृत्यु के बाद जो वरासत होती है, वरासत की श्रेणी में थर्ड जेंडर को भी शामिल कर लिया गया है। यानी पूर्व में अगर हम देखें, जब ये उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 नहीं थी तो इसके पहले हमारे जितने भी थर्ड जेंडर के बंधु थे, वरासत के मामले में उनको कोई अधिकार नहीं रहा करता था, क्योंकि वहां जो अधिनियम में व्यवस्था थी पुत्र या पुत्री ही था। और जो हमारे थर्ड जेंडर के बंधु होते हैं, ना वो पुत्र होते थे ना वो पुत्री होते थे, इसलिए उनके अधिकार नहीं होते थे और अपने भौमिक अधिकार से वो वंचित कर दिए जाते थे। लेकिन आज जब हम इन अधिनियमों को पढ़ते हैं तो जो वरासत का है क्रम है, जैसे मान लीजिए ए एक व्यक्ति है और ए के 3 बच्चे हैं और 3 बच्चों में पता लगा कि बी पुत्र है, सी पुत्री है, डी न पुत्र है न पुत्री है। तो अब डी कहां जाएगा ए के मरने के बाद?
पूर्व में जब 2006 का एक कानून पास हुआ था, इसके पहले भी जो कानून थे उसमें डी के लिए कोई व्यवस्था नहीं थी, लेकिन अब 2020 में जो कानून संशोधन हुआ है भौमिक अधिकारों को लेकर के, वरासत के अधिकारों को लेकर के, भूमिधरी अधिकारों को लेकर के, उससे अब थर्ड जेंडर के भी अधिकार हो गए हैं। यानी अगर ए एक्सपायर हो गया है तो बी और सी को तो हिस्सा मिलेगा, साथ ही डी भी जो थर्ड जेंडर है उसको भी बराबर का हिस्सा मिलेगा, भले ही वह कितनी भी नीची श्रेणी का क्यों ना हो, रिमोटर भी है तो भी उसको हिस्सा मिलेगा, ऐसा इसके परंतु वाक्य में कहा गया है। तो यह एक बहुत बड़ी बात है जिसने सोशल स्टिग्मा को दूर करते हुए और समावेशन की दृष्टि से एक मानवीय सद्भाव को लेकर के अधिनियम में जो बात आई है वह वास्तव में काबिल तारीफ है। और इससे जो हमारे थर्ड जेंडर के बंधु हैं, जिनको हम आप Hijda कहते हैं, वो भी अपने अधिकारों से आच्छादित हो पाएंगे। और इसका एक फायदा और होगा, इससे उनका पुनर्वासन होगा। चूंकि पूर्व में जब भूमि नहीं हुआ करती थी तो भीख मांगते थे या नाच गाना करके या मांगलिक कार्यों पर जा करके, और कहीं कहीं तो उनका यौन शोषण भी होता था अप्राकृतिक रूप से, उसके शिकार होते थे और उससे अपनी रोजी रोटी चलाते थे। अब इससे एक फायदा ये होगा कि उनका पुनर्वासन होगा, जो अप्राकृतिक रूप से उनका यौन शोषण होता था उससे वो स्वयं को वंचित रख सकेंगे, अपनी आमदनी के जरिए खेती के माध्यम से गरिमा में जीवन बिता करके सामान्य रूप से जीवन यापन कर सकेंगे। यह एक बहुत बड़ी पहल है। समाज में जो परिवर्तन की लहर चल रही है, आइए इस परिवर्तन की लहर को हम आप थोड़ा सा आगे बढ़ाएं और ऐसे जितने भी बंधु हैं उनको मुख्य धारा में लाने के लिए कार्य करें, जागरूक करें, उनको शिक्षा दीक्षा के लिए भी उनकी व्यवस्था कराएं। इस धन्यवाद के साथ योगी जी बढ़ते रहिए, मोदी जी बढ़ते रहिए। लेकिन चलते चलते निवेदन जरूर रहेगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नोटिफिकेशन के साथ, तो कृपया नोटिफिकेशन के साथ सब्सक्राइब करिए। अगर बात अच्छी लगी हो तो इसको शेयर जरूर करिएगा और लोगों तक हमारे साथ कैंपेन में भाग लीजिए, हमारे हाथ से हाथ मिलाइए। आज की बात यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।